हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सिर से लेकर पैर तक की बीमारियों का इलाज। दोस्तों, वो इलाज है sprouted moong यानी ankurit moong. दोस्तों, ankurit moong विटामिन सी और fiber से भरपूर होती है। स्वाद के साथ साथ ये आपकी सेहत का भी पूरा ध्यान रखती है। दोस्तों, ankurit moong को खाने के कई फायदे होते हैं। इस बारे में आपने बहुत लोगों से सुना भी होगा, लेकिन बहुत कम ही लोग हैं जो इसे खाने का मन बनाते हैं। वजह है इसका स्वाद। अगर थोड़ी सी आप मेहनत कर ले तो आप इसे बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। हम बाद में इसे बनाना भी बताएँगे। दोस्तों, ankurit moong सेहत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। कोई भी प्रयोग करने से पहले जान लेना चाहिए कि उसके फायदे क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, अगर आप बालों की समस्या से परेशान हैं तो ankurit moong से आपको बेहतर फायदे मिलेंगे। जब आपको इसके फायदे मिलने स्टार्ट होंगे तो आप कंटिन्यू इसका प्रयोग करेंगे। दोस्तों, इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि बालों की ग्रोथ के लिए बेहतर है और हमारे इम्यून सिस्टम के लिए भी विटामिन सी बेहतर है। दोस्तों, ये रक्त संचार को बेहतर करता है। फलों और सब्जियों में पाए जाने वाले एंजाइम से 100 गुना ज्यादा अंकुरित चने या मूंग में पाए जाते हैं, इसलिए आप अंकुरित चीजों का जरूर प्रयोग करें, खासकर ankurit moong का। दोस्तों, ankurit moong की सबसे खास बात यह है कि इसमें काफी सारे एंजाइम होते हैं जो पाचन के लिए बेहतर होते हैं। ये कब्ज को ठीक करता है और मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है। शरीर के सभी अंगों के सही से काम करने के लिए प्रोटीन की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, जो कि आपको अंकुरित चीजों से ही मिलेगा। दोस्तों, इसमें fiber भी होता है। fiber वजन कम करने में काफी सहायक होता है। ये त्वचा को हाइड्रेट रखता है। मुहासे दूर करने में ये आपकी मदद करता है। चेहरे के खराब सेल्स को बनने से रोकता है। साथ ही चेहरे पर होने वाली असमय एजिंग को भी रोक देता है। दोस्तों, जब आपको इतने सारे फायदे मिलते हैं ankurit moong से, तो क्यों ना आप इसको हर रोज खाएं या फिर सप्ताह में 2 या 3 बार जरूर खाएं। दोस्तों, हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताते हैं जिससे बोरिंग लगने वाली ये मूंग कैसे आपको स्वादिष्ट लगेगी। इसे आप सलाद के रूप में खाएं तो बेहतर होगा। इनके पकाने, भूनने या तलने से इसके पोषक तत्व मर जाते हैं, इसलिए इसे कच्चा ही खाएं यानी अंकुरित करके खाएं। ऐसे में सबसे बेहतर है इन्हें अच्छे से धोकर सलाद की तरह आप खाएं। दोस्तों, अब आपको बताते हैं इसको बनाने की विधि। दोस्तों, आपको चाहिए ankurit moong. ankurit moong बनाने के लिए आपको जो मूंग है साबुत, वो आपको भिगोकर रखनी पड़ेगी। आप इसे भिगोएं और एक रात के लिए भिगोकर छोड़ दें। अब जब सुबह होगी तो आप इसे छान लें और एक पोटली में या किसी कपड़े में बांध के रख दें। फिर 12 घंटे में ये अच्छे से अंकुरित हो जाएगी।
अंकुरित होने के बाद दोस्तों आपने इसमें टमाटर डाल लेना है कटा हुआ, प्याज डाल लेना है कटा हुआ, या फिर आपके पास खीरा हो वो भी आप डाल सकते हैं। और साथ में आप इसमें हरा धनिया डालिए और हरी मिर्च डालिए और जो भी आपके पास सामान अवेलेबल है जिसे हम कच्चा खा सकते हैं वो काट कर इसमें आप डाल सकते हैं। और ऊपर से दोस्तों आप स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल लीजिए, गरम मसाला डाल लीजिए या फिर चाट मसाला भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और दोस्तों लास्ट में आप एक नींबू निचोड़ लीजिए इसमें, इससे तो इसका स्वाद इतना दुगना हो जाएगा कि दोबारा आप मांग कर खाओगे कि मुझे sprouted moong का सलाद ही चाहिए। दोस्तों इस सलाद को आप सुबह खा सकते हैं, दोपहर को खा सकते हैं या फिर शाम को भी आप खा सकते हैं, या फिर आपको हल्की भूख लगे तब इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं काट कर, अगर आपके पास पनीर है। अगर नहीं है तो ये थोड़ी सी चीजों के साथ इसको टेस्टी बनाकर जरूर खाएं, इससे आपको बेहतर फायदे मिलेंगे। तो इतने सारे फायदे मिलने के बाद हम इसे क्यों खाना नहीं चाहेंगे। दोस्तों आप इसका प्रयोग आज से ही शुरू करें और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकन है वो भी दबा दे ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।